हालो गाइस तो स्वागत है मेरे नए नए दिन के नए वीडियो में और मेरे जीवन के नए पड़ाओ पे आपका स्वागत है तो वीडियो में बने रहें हम दिखाने वाले हैं आज हमारे जिंद्गी के एक एक पल तो वीडियो में बने रहें चलिए दिखाते हैं हम इसे वारी मुझाने पर फिर मुखेस जो की पर्चार बनेगा अंगे अधार घराब हो गया है आइसे भगवान किसी के साथ नहों नहां करे गरीब के शाथ तो बिल्कुल नहां करें गरीब के बस पाइच्छा नहीं रहे हैं बनाने के लिए जाए वाइदा रूपर सुना, राट नाज़ा है उसी को ले ले, उसको लेगा ले जादा नहीं काटना है थूजा किया क्या काटेगा तुछ वादा निक चले ले खर ये सिंग देश छोटे बाबू, ये अनदा आप देश छोटे कहींचिए अब हम यहां गड़ा कोड़ेंगे क्यों कोड़ेंगे हम बताएंगे कोड़ने के बाद तो मेरा गड़ा त्यार हो गया है ये देख सकते हूँ इसमें मैं अपनी उमीद को दफान करूगा क्योंकि बहुत उमीद कर लिया मैं लोगों से इसलिए मैं उमीद को भी दफान कर दूँगा इसका दफान होने को टाइम हो गया है इसका नाम है बुल मत अजन्जू भाग गई खाना पकारी है अजन्गा वे तुमाइ जा रहा हूँ धोके इसका आद हुआ अबर में चला काम पे अरे मेरा चापल डूड़ गया यह है मेरा खाद दर पिछे वला खाद यह बर में चला खेत की रूर हरा भरा हो गया है उमें पहुंच गया इसमें लगाने वाले हैं रहियर का दाल यह अपना खेत यह से नीचे तक ठक गया है लाते लाते हैं भींग भी गया यह है मेरे नानी का खेत और खेत में आया है हाथी आया था खूंद के चला गया इसमें जाता है हाथी हर साल मेरानी का खेत है और धान लगाया है मेरे पोपा ने और हाथी नीधर खूंद खूंद के पार हो गया है तो इससे उता है हाथी का पायर का निसान बड़ा बड़ा तो मैं चला अभी घर की ओर यहां तक है मेरे नानी लोग खेत दिये निचे तक वो पर से वो द्यागे से आगे हम लोग कहें तो अब मैं चला घर यह है हाथी के पायर का निसान इस तरह से है यह है मुर्गी का पंक टूर गिया लाल वाला मुर्गी लेकिन मुर्गी लाल नहीं है एक टो पंक मिला है मुर्गी का लाल झाल